Hello friends, welcome back to Khana Hindustani. Friends, Maggi कई तरह से बनाई जाती है और आज जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूंगी वो Street Style Maggi है। इसे मैंने चाइनीज़ स्टाइल में बनाया है। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है और बहुत ही आसानी से बन जाती है। और इस एक रेसिपी में Maggi का भी मज़ा है और चाउमीन का भी मज़ा है। कभी-कभी होता है कि हमारा मन करता है कि चाउमीन खाएं, लेकिन अगर हमारे पास नूडल्स नहीं है चाउमीन के लिए तो आप Maggi से भी ये टेस्ट ले सकते हैं। Maggi को इस तरह से बनाइए कि आप चाउमीन का मज़ा भी लें और Maggi का भी मज़ा लें। ये Maggi बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं है। ये देखिए, ये Street Style Maggi एकदम खिली खिली बनेगी। ये देखिए, मैं आपको दिखा रही हूँ, बहुत ज़्यादा खिली खिली बनेगी, बहुत ज़्यादा टेस्टी भी होती है ये। आप इसे बहुत ही आसानी से और बहुत ही जल्दी से बना के तैयार कर लेंगे। सिर्फ पाँच मिनट में ये बन के तैयार हो जाएगी। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। पहली बार आप मेरे चैनल Khana Hindustani पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बराबर में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिएगा। उससे ये होगा कि आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो आइए जल्दी से बनाना स्टार्ट करते हैं। ये मैंने Maggi का पैकेट ले लिया है, ये डबल पैक है और इसका प्राइस है ट्वेंटी एट रुपीज़ यानी अट्ठाईस रुपये। और अब जल्दी से हम पैन में दो कप पानी डाल देंगे। डबल पैक मैंने लिया है तो दो कप पानी डालूंगी। अगर आप तीन Maggi लें तो तीन कप पानी डालिएगा। तो पानी को पहले बॉईल कर लेंगे। तो पानी बॉईल हो गया है तो उबलते हुए पानी में हम ये Maggi डाल देंगे। इसे हम चाउमीन की तरह बनाएंगे, इसलिए हम इसे लंबा ही रखेंगे, इसको तोड़ेंगे नहीं और इसको खोल लेंगे। ये देखिए इस तरह से ये और भी ज़्यादा लंबे लगेंगे। ये देखिए, और इसे हमें हाई फ्लेम पर सिर्फ और सिर्फ दो मिनट ही पकाना है। तो घड़ी देख लीजिएगा आप, सिर्फ दो मिनट ही पकाना है, इससे ज़्यादा आप बिल्कुल भी नहीं पकाइएगा वरना ये टूट जाएगी Maggi, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा नाजुक होती है, डेलिकेटेड होती है, इसलिए हम सिर्फ और सिर्फ इसे दो मिनट ही पकाएंगे। तो ये देखिए गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको हम एक स्ट्रेनर में रख देंगे। और इसकी कुकिंग प्रोसेस रोकने के लिए ठंडा ठंडा पानी इसके ऊपर डाल देंगे। और सारा पानी हटाने के बाद इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और थोड़ा सा इसमें ऑयल डालेंगे हम। तो ये देखिए पानी हटा दिया है हमने और थोड़ा सा इसमें ऑयल डालेंगे, बिल्कुल वन टीस्पून, और इसको हाथ से इस तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए कितनी खिली खिली Maggi हमारी बनके तैयार हो गई है। ऑयल इसमें ज़रूर लगाइएगा वरना ये आपस में चिपक जाएगी Maggi, तो ऑयल लगाना ज़रूरी है। तो अब एक पैन लेंगे और उसमें 2 Tbsp हम ले लेंगे ऑयल और इसमें तीन चार मैंने लहसुन की कलियां डाली हैं और दो हरी मिर्च डाली हैं। तो इसको हल्का सा फ्राई कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें प्याज डालेंगे। तो एक Medium size की प्याज मैंने ली थी और इसको रफली चॉप कर लिया था। इसे हमें हाई फ्लेम पर पकाना है, इसलिए इसको जल्दी जल्दी हम मिक्स करते जाएंगे ताकि ये जले नहीं। इसको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, हल्का सा ट्रांसपेरेंट होने के बाद ये देखिए ट्रांसपेरेंट हो गई है। तो इसमें अब हम डाल देंगे शिमला मिर्च। तो मैंने एक छोटे साइज़ की शिमला मिर्च ली थी, इसको भी बारीक काट लिया था।
और एक छोटे साइज़ की ही मैंने गाजर ली थी, इसको भी बारीक काट लिया था, लंबाई में मैंने काटा है। इसे हम लगातार स्टर करेंगे वरना ये नीचे से जल सकता है। तो हाई फ्लेम पर हम ये करेंगे। और एक मैंने छोटे साइज़ की ही शिमला मिर्च रेड वाली भी ले ली है। जो आपके पास अवेलेबल हो आप वो डाल सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप येलो बेल पेपर लें या रेड बेल पेपर लें, जो आपके पास अवेलेबल है उससे आप कीजिए। और सिर्फ दो मिनट ही स्टेयर करना है इसको। इसके बाद हम इसको साइड कर देंगे और इसमें हम Maggi डाल देंगे जो अभी हमने बॉईल करके रखी थी। और अब गैस को हम थोड़ा सा लो कर देंगे। वन टेबल स्पून इसमें डालेंगे Soya sauce और वन टेबल स्पून इसमें डालेंगे Green Chilli sauce. और इसके बाद हम डालेंगे हाफ़ टेबल स्पून Vinegar. और इसके बाद टू टेबल स्पून हम इसमें डालेंगे टोमेटो Ketchup. और इसके बाद वन टेबल स्पून इसमें डाल देंगे red chilli sauce. Red chilli sauce आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें नमक भी डाल दिया है और हाफ़ टी स्पून मैंने Black Pepper डाली है, काली मिर्च, कुटी हुई काली मिर्च है ये। और वन फोर टी स्पून मैंने ये Red Chilli Flakes डाल दिए हैं, ये भी आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और ये मैंने लिया है Maggi का मसाला, ये टेस्ट मेकर आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तो ये दोनों पैकेट हम इसमें डाल देंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन हमें Maggi का भी मज़ा चाहिए और चाउमीन का भी चाहिए, तो ये मैंने दोनों पैकेट इसमें डाल दिए हैं। तो इसको अब हम स्टर करेंगे और सब्ज़ी भी इसमें मिक्स कर देंगे और इसको अच्छी तरह से मिला देंगे। और ये सारा प्रोसेस हम हाई फ्लेम पर करेंगे, जल्दी जल्दी करेंगे। ये देखिए Maggi बिल्कुल भी चिपकी नहीं है, बहुत ही खिली खिली ये बनके तैयार हुई है। ये देखिए मैं करीब से आपको दिखा रही हूँ, इसको मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है, लेकिन हल्के हाथों से इसको मिक्स कीजिएगा वरना ये टूट जाएगी। ये देखिए एक एक Maggi एकदम बिल्कुल अलग अलग खिली खिली बनी है, बहुत ज़्यादा टेस्टी भी होती है ये। इसे हमने सिर्फ दो मिनट ही पकाया है। तो गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए कितनी मज़ेदार सी Maggi बनके तैयार हुई है, बहुत ज़्यादा टेस्टी है। ये मैं आपको करीब से दिखा रही हूँ। तो मैं तो इसे इंजॉय करूँगी अब, आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। सिंपल Maggi तो आपने बनाई है, आप इस तरह से भी Maggi को बनाकर देखिएगा। चाउमीन स्टाइल Maggi आप बनाइए, Street Style Maggi आप बनाइए और खाइए, एंजॉय कीजिए। तो मैं तो इसे एंजॉय कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है। मैंने खाना स्टार्ट कर दिया है, तो आप भी इसे ज़रूर बनाइए और एंजॉय कीजिए। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप पहली बार हमारे चैनल Khana Hindustani पर आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मैं हेल्दी रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करती ही रहती हूँ। Okay, bye.